इस वीडियो में हम फोर्थ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 2.4 बहुपद का। तो हमें इनमें गुणनखंड करना है। हमारे पास ये चार बहुपद हैं और इनका गुणनखंड करना है। क्वेश्चन में कोई कंडीशन नहीं दी है कि गुणनखंड किस मेथड से करना है, क्योंकि गुणनखंड करने के बहुत बहुत सारे तरीके होते हैं। इन आपके पास दो तरीके इंपॉर्टेंट हैं। एक तो है गुणनखंड प्रमेय की हेल्प से और दूसरा है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग कहते हैं जिसे, ठीक है, यानी बीच वाले को स्प्लिट करते हैं। तो हम मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करेंगे क्योंकि कोई कंडीशन नहीं दी है, तो जो इजी है उसे ही फॉलो करेंगे। तो देखो कैसे करते हैं यहाँ पे। अगर आपको गुणनखंड आते हैं तो ये आपके लिए बड़ा आसान होगा, लेकिन नहीं आते हैं तो जैसे आपको मैं बता रहा हूं वैसा फॉलो करो। देखो सबसे पहले इनका गुणा करते हैं, इसका इससे कितना आया, बारह आया। बारह के दो हिस्से करो, ठीक है, बारह के दो हिस्से करो जिसको प्लस करके, देखिए ध्यान रखना ये साइन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लस करके सेवन आना चाहिए। ट्वेल्व के दो हिस्से करो जिसको प्लस करके सेवन आना चाहिए, तो क्या होगा, फोर एंड थ्री, बस हो गया। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर। अब इसको फोर थ्री में ब्रेक कैसे करेंगे, of course minus four minus three होगा प्लस वन, यहां से फोर एक्स कॉमन लेंगे तो ये आएगा three x minus one, minus one common लिया थ्री एक्स माइनस वन, ठीक है। देखना यहां से माइनस है तो माइनस कॉमन लेना पड़ेगा, प्लस का माइनस हो जाता है, जब माइनस कॉमन लेते हैं तो साइन चेंज हो जाते हैं, ठीक है। और थ्री एक्स माइनस वन, ये दोनों में थ्री एक्स माइनस वन है तो कॉमन ले लिया, फोर एक्स यहां बचा और माइनस वन ये बचा, ये आंसर आ गया है, ठीक है, ओके। अब ये दूसरा क्वेश्चन है, अगेन इसका और इसका गुणा करेंगे तो तीन दूने छह, सिक्स के दो हिस्से करो जिससे प्लस करके, क्या करके, मैंने कहा था ना ये साइन इंपॉर्टेंट है, इस पे ध्यान रखना, शानदार टेक्निक बता रहा हूं मैं आपको, एकदम कभी गलत नहीं, नहीं होंगे आप। प्लस करके सेवन आना चाहिए, तो फिर क्या होगा, छह कम छह, तभी सेवन आएगा और सेवन आ ही नहीं सकता। तो ये टू एक्स स्क्वायर है plus six x plus one x plus three, तो यहां से टू एक्स कॉमन लिया तो एक्स प्लस थ्री अंदर बचा, one common x plus three अंदर बचा, तो फिर एक्स प्लस थ्री यहां से कॉमन लिया और अंदर बचेगा टू एक्स प्लस वन। समझ आ गया। अच्छा अब इसे करना है, फिर इसका और इसका गुणा करेंगे, छह छके हुआ छत्तीस, छत्तीस के दो हिस्से करो जिसको क्या करके, मैंने क्या बताया था ये साइन इंपॉर्टेंट है, माइनस करके फाइव आना चाहिए। तो देखो छत्तीस के दो हिस्से करो, माइनस करके फाइव आना चाहिए, तो नौ चौको छत्तीस होते हैं, ठीक है, यानी सिक्स एक्स स्क्वायर। अब इसको नाइन कैसे बनाएं, तो ना, आ, मतलब फाइव कैसे बनाएं, nine x minus four x, आप समझ गए ना। और माइनस करके आया था तो इनके साइन अलग होने चाहिए, nine x minus four x. I hope आपको समझ आ रहा होगा।
और अब यहाँ पे हमने कॉमन लिया थ्री एक्स, तो अंदर बचा टू एक्स प्लस थ्री। यहाँ पे माइनस टू कॉमन लेंगे तो यहाँ टू एक्स प्लस थ्री बचेगा, और ये हुआ two x plus three, three x यहाँ बचा, माइनस टू ये है, ये आंसर आ गया है, ठीक है। अब ये लास्ट अगेन इसका और इसका गुणा करेंगे, चार तिया बारह, बारह के दो हिस्से करो जिसको क्या करके माइनस करके वन आए, यहाँ पे वन है, ठीक है, तो वो होता है चार तिया बारह, तो हो गया three x square minus four x plus three x minus four. Okay, तो यहां से x कॉमन लिया, three x minus four, one common लिया, थ्री एक्स माइनस फोर, और यहां पे three x minus four and x plus one, ये आंसर आ गया है। बहुत ब्रिलियंट टेक्निक है जो मैंने आपको बताई है। और एक और इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात, देखिए Gunankhand करने का मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है अपने चैनल पे, उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वो वीडियो जरूर देखना अगर आपको इस तरह से मिडिल टर्म स्प्लिटिंग नहीं आती है तो। उसमें भी काफी अच्छे व्यूज आ रखे हैं, काफी अच्छे मीन्स टेन थाउजेंड के आसपास व्यूज हैं, मेरे लिए वही अच्छा है अभी तो। तो आप वो वीडियो देखना, उस वीडियो में मैं काफी आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरह से मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से हम Factors करते हैं। तो alright then, see you in the next video.